नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने चैनल IGNOU WALAY पर। और आप सभी को पता ही है, यहाँ पर चलती हैं आपकी हर सब्जेक्ट कोड की important question class plus concept class. मेरा नाम है आयुष और आप सभी जुड़ चुके हैं इस चैनल के साथ। इससे पहले BEGC 134 जो आपका सब्जेक्ट कोड है उसका मैंने एक यूनिट पूरी कंप्लीट करा कर आपको दी थी, जिसमें हमने बात करी थी इंट्रोडक्शन टू नॉवल, जिसमें हमने नॉवेल्स के इंट्रोडक्शन की बात की थी, टाइप्स ऑफ नॉवेल्स की बात की थी और डेवलपमेंट ऑफ लिटरेचर में नॉवेल्स की बात की थी, किस तरीके से एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में हमारा नॉवल डेवलपमेंट हुआ। आज हम जो बात करेंगे इस क्लास में, यहाँ पर दो क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में 100% आने वाले प्रश्न हैं, हर बार आता है ये क्वेश्चन आपके इंग्लिश लिटरेचर में। तो देखिए आज का जो हमारा यूनिट है वो कौन सी यूनिट है, आपकी सेकंड यूनिट है। और इस यूनिट में आप देखने वाले हैं कि aspects of the novel, novel के कौन-कौन से क्या होते हैं दोस्तों, एस्पेक्ट्स होते हैं, आयाम होते हैं। यानी जब हम कोई नॉवल लिख रहे होते हैं तो हमें किन-किन बातों का यहाँ पर ध्यान रखना होता है। तो इस यूनिट सेकंड में पहला क्वेश्चन जो एग्जाम में इंपॉर्टेंट बनता है आपका, that is plot. Plot क्या होता है, ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में प्रीवियस ईयर में आ चुका है, इसको थोड़ा सा आप फोकस करेंगे। तो प्लॉट, प्लॉट क्या होता है, the chief element. सबसे पहली बात तो क्या होता है, किसी भी नॉवल का चीफ एलिमेंट होता है, मुख्य आयाम होता है। हेनरी हडसन, हेनरी हडसन जो कि एक बहुत बड़े क्या हुए, नॉवलिस्ट हुए हैं, उन्होंने ये कहा कि प्लॉट, कैरेक्टर्स, डायलॉग, टाइम और प्लेस, है ना, इसके अलावा स्टाइल और क्या आपका फिलोसफी, ये सब क्या है, एक नॉवेल्स के पार्ट माने इन्होंने। इन्होंने कहा है कि प्लॉट भी है, कैरेक्टर्स भी है, डायलॉग्स भी है, इन सबको मिलाकर बनती है एक नॉवल। क्योंकि हडसन जो हुए अपने आप में एक नॉवलिस्ट हुए जिन्होंने ये कहा है कि केवल प्लॉट मायने नहीं रखता, पूरी नॉवल में बहुत सारी चीज़ें मायने रखती है और प्लॉट तो उनमें से क्या है दोस्तों, एक है। अब ये वो प्लॉट नहीं है जिसमें आप घर में रहते हैं, वो वाला प्लॉट नहीं होता। प्लॉट का मतलब होता है जब हम कोई नॉवल पढ़ रहे होते हैं या फिर फॉर एग्जांपल किसी नॉवल पे बनी हुई मूवी देख रहे होते हैं, तो हम देखते हैं कि पूरी मूवी छोटे-छोटे टुकड़ों में बटी होती है, है ना, जिसे हम क्या कहते हैं, प्लॉट कहते हैं, यानी कि ग्रुप ऑफ एक्शंस। प्लॉट क्या होता है एक तरीके का आपका, आप कहेंगे सर प्लॉट होता है हमारा group of, group of actions, यानी एक्शंस का जो क्या होता है दोस्तों, ग्रुप होता है, उसे हम क्या कहते हैं, प्लॉट कहते हैं, या सीक्वेंस ऑफ एक्शन। देखिए taking off from this point, इस पॉइंट के मद्देनजर रखते हुए हम ये कह सकते हैं हमें समझना होगा टर्म कौन सा, प्लॉट। और क्या है प्लॉट का मतलब, इसका मतलब यह है कि एक ग्रीक फिलोसोफर हुए जिसका नाम था अरिस्टोटल, जिसे हम आम भाषा में अरस्तु कहते हैं। उन्होंने प्लॉट की सबसे पहले क्या दी थी, डेफिनेशन दी थी, जिन्होंने सबसे पहले क्या किया था, फोर्थ, फोर्थ जो फोर्थ सेंचुरी है आपकी, यानी 400 BCE before common era के आसपास इन्होंने प्लॉट की ये डेफिनेशन दी थी, जो मैंने यहाँ पर आपको दी है। इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसको आप नोट कर लेना।
क्या है? He defines a plot as a combination of, combination का मतलब मिला जुला रूप है किसका? इंसिडेंट्स का, इवेंट्स का, सिचुएशंस का और एक्शंस का। तो अरिस्टोटल ने यह कहा कि प्लॉट जो है अपने आप में एक ग्रुप है, कॉम्बिनेशंस है सीक्वेंस ऑफ एक्शंस का, यानी जो भी कहानी में एक्शंस हो रहे हैं, जो भी कहानी में नए नए इवेंट हो रहे हैं, जो सिचुएशंस बन रही हैं, ये सब क्या है? It is plot. जैसे हम कोई मूवी देखने जाते हैं दोस्तों, तो एक होती है इंटरवल से पहले की मूवी, एक होती है इंटरवल के बाद की मूवी। तो हमें मूवी के दो प्लॉट साफ-साफ दिखाई दे रहे होते हैं, बिफोर इंटरवल और आफ्टर इंटरवल। तो इसे ही हम कहते हैं प्लॉट। प्लॉट का मतलब है combination of incidents, events, situation and action in a story. आप स्टोरी भी कह सकते हैं, आप यहाँ पर नॉवल भी कह सकते हैं, या फिर आप ये कह सकते हैं मूवी, क्योंकि मूवी भी स्टोरी या फिर नॉवल के बेस पर ही बनाई जाती है। तो ये हो गया आपका combination of action is a plot. तो उम्मीद है प्लॉट की जो डेफिनेशन है यहाँ पर आपको क्या हो गई होगी पूरी तरीके से क्लियर। याद रखिए डेफिनेशन किसने दी थी? अरिस्टोटल ने दी थी, जिसे हम हिंदी में कहते हैं अरस्तु, है ना। ग्रीक फिलोसोफर है, यूनान के फिलोसोफर माने जाते हैं, बहुत ही फेमस है। कौन है आपके? अरस्तु। क्लियर दोस्त? चलिए आगे बढ़ते हैं। इतनी बात अगर आपको क्लियर हो गई हो। अब बात करें different types of plots. Plots कितने प्रकार के होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार एग्जाम में आता है कि प्लॉट कितने प्रकार के होते हैं, है ना। तो प्लॉट होते हैं मुख्य कितने प्रकार के, यहाँ पर आपको दिखाई देंगे शुरुआत में दो प्रकार के, क्योंकि हडसन ने कितने प्रकार बताए हैं प्लॉट के, केवल दो। एक वो कहते हैं लूज प्लॉट, एक वो कहते हैं organic plot. Hudson makes a distinction between loose plot और ऑर्गेनिक प्लॉट, यानी उन्होंने क्या किया, दोनों में अंतर करके हमें बताया कि क्या होता है आपका लूज प्लॉट और क्या होता है आपका organic plot. In the case of loosely constructed plot the story, यानी ऐसा ऐसा प्लॉट यानी ऐसा सीक्वेंस ऑफ एक्शन जो कि बहुत लूजली कंस्ट्रक्ट किया गया हो, फ्लेक्सिबिलिटी के साथ बनाया गया हो, जिसमें बार-बार क्या हो रहे हो, जो आपके नंबर ऑफ इंसिडेंट्स हैं, नंबर ऑफ डिटैच्ड इंसिडेंट्स है with a very little necessary और लॉजिकल कनेक्शन। आपने देखी होगी कुछ कहानियां, कुछ मूवी फ्लॉप हो जाती हैं। आप कहेंगे सर क्यों? क्योंकि उस मूवी में हमें नहीं समझ में आता वो एक्शंस के बीच में कनेक्शन क्या है, क्योंकि कनेक्शंस बहुत ज़्यादा लूज होते हैं। एक एक्शन कहीं और घट रहा है, दूसरा एक्शन कहीं और घट रहा है, दोनों के बीच में हम क्या नहीं कर पाते, रिलेशन नहीं बना पाते। ऐसे प्लॉट को हम कहते हैं लूजली कंस्ट्रक्टेड प्लॉट, या फिर आम भाषा में आप इसे कहते हैं क्या, लूज प्लॉट। समझ में आया दोस्तों? इसका एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, कुछ नॉवेल्स के नाम यहाँ पर दिए हैं, जैसे रॉबिन्सन क्रूजो, रॉबिन्सन क्रूजो की एक नॉवल है, डैनियल डिफोए की एक नॉवल है क्या, वैनिटी फेयर बाय विलियम। तो इनकी जितनी भी पोएम है वो सब क्या है, लूजली कंस्ट्रक्टेड है। कहने का मतलब यह है कि अलग-अलग जगह कनेक्शंस क्या होंगे, प्लॉट अलग-अलग जगह बन रहे होंगे कहानी में, आपको उनके बीच में कनेक्शन ढूंढना होगा, कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड कहानी नहीं होती, सीक्वेंस ऑफ एक्शंस आपको खुद लॉजिकली लगाने होते हैं। फिर अगर बात करें किसकी दोस्तों हम, फिर अगर हम बात करें किसकी, ऑर्गेनिक प्लॉट की, तो ऑर्गेनिक प्लॉट के बारे में आपको ये याद रखना है कि ऑर्गेनिक प्लॉट हडसन के अनुसार वो प्लॉट होता है जहां पर आपको कहानी में क्या दिखाई दे, एक पैटर्न दिखाई दे, और जितने भी एपिसोड्स आपके हैं उन सबको आपको क्या करना है, कहीं ना कहीं कनेक्शन जोड़ के चलना है। डन दोस्तों, इतनी बात आपको क्लियर हो गई होगी।
डन। अगर इतनी बात आपको क्लियर हो गई हो तो हम आगे बढ़ेंगे। तो ये हो गए दो प्रकार के आपके प्लॉट, एक कौन से लूजली कंस्ट्रक्टेड प्लॉट और एक ऑर्गेनिक प्लॉट। लूजली कंस्ट्रक्टेड में होता क्या है, जब भी कोई नोवेल या फिल्म लिखी जाती है तो उसमें आप देखेंगे कि जो हमारे सीक्वेंस ऑफ एक्शंस हैं उनके बीच में कोई भी कनेक्शन नहीं होगा, है ना। यानी स्टोरी जो होगी छोटे-छोटे टुकड़ों में बटी होगी। ऑर्गेनिक प्लॉट क्या होता है, जिसमें कहानी स्ट्रेट फॉरवर्ड चल रही होगी, पूरी कहानी आपको टुकड़ों में नहीं बल्कि एक होल रूप में यहाँ पर समझ में आएगी। तो ये हो गया आपका क्या, डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्लॉट। इसके अलावा वो तो था हडसन का कैटेगराइजेशन। अब अरस्तु ने क्या कहा कि प्लॉट दो प्रकार के होते हैं, एक सिंपल प्लॉट और एक कॉम्प्लेक्स प्लॉट। सिंपल प्लॉट का मतलब है कहानी का एक डायरेक्शन है, उसी कहानी में पूरी नोवेल क्या होगी लिखी जाएगी, उसी डायरेक्शन में पूरी नोवेल लिखी जाएगी। दैट इज आपका कौन सा सिंपल प्लॉट। कॉम्प्लेक्स प्लॉट क्या है? कॉम्प्लेक्स प्लॉट का मतलब कुछ ऐसी कहानियां जहां पर बहुत ज़्यादा क्या हो, कहानी टुकड़ों बट्टे से आपने देखो कि बाहुबली वन और बाहुबली टू का जो कनेक्शन आप देख पाएंगे वो क्या है, कॉम्प्लेक्स प्लॉट है, क्योंकि पहली वाली जो मूवी है उसमें आखिरी का सीन दिखाया और सेकंड मूवी में पहले का सीन दिखाया है। ये क्या है, कॉम्प्लेक्स प्लॉट। यहाँ पर आप डेफिनेशन देख सकते हैं, a simple plot is largely episodic in nature. यानी जितने भी आप सीरियल्स देखते हैं दोस्तों, जितने भी आप सीरियल्स देखते हैं, नाटक वगैरह देखते हैं टीवी पर, वो सब क्या होते हैं आपके सिंपल प्लॉट होते हैं। लेकिन जितने भी आप क्या देखते हैं, जितनी भी आजकल आप क्या देखते हैं, वेब सीरीज वगैरह देखते हैं, है ना, जिनमें क्या होता है, या फिर आप ऐसी मूवी देखते हैं लाइक मैंने अभी आपको बताया कौन सी, बाहुबली टाइप जो आप मूवी देखते हैं, वो सब आती है किसके अंडर, वो सब आती है आपकी कॉम्प्लेक्स प्लॉट के अंदर। ये आपको याद रखना है क्योंकि वहाँ पर सीक्वेंस ऑफ एक्शन एक डायरेक्शन में नहीं होगा, अलग-अलग डायरेक्शन में होगा, उसका लॉजिक आपको खुद लगाना पड़ेगा। ये क्वेश्चन जो है ये आपको याद रखना है कि अरस्तु ने दो प्रकार के प्लॉट बताए हैं, सिंपल और कॉम्प्लेक्स, और हडसन ने भी दो प्रकार के बताए हैं आपको, जो मैंने अभी आपको पढ़ाए थे, है ना। इसके बाद आता है क्वेश्चन कैरेक्टर्स का। आपको पता है किसी भी कहानी को लिखने के लिए क्या होते हैं, हमारे पास बहुत सारे कैरेक्टर्स होते हैं, है ना। यानी नोवेल का सबसे इंपॉर्टेंट जो आपका पार्ट माना जाता है वो होता है कैरेक्टर। कैरेक्टर समझते हो क्या होते हैं, चरित्र। आप कह सकते हैं जैसे कहानी में बहुत सारे चरित्र होते हैं, मेनली तो दो ही होते हैं, जिसे हम क्या कहते हैं, एक हो गया आपका हीरो और एक को हम हीरोइन मान के चलते हैं। लेकिन जरूरी नहीं है हर कहानी हीरो और हीरोइन पर ही हो, है ना। वो हम डिसाइड करते हैं कि हम अपनी कहानी का हीरो किसे मानते हैं, है ना। इसके अलावा एक विलन नॉर्मली हम अपनी कहानी में देखने के लिए मिलता है। तो आपसे पूछा जा सकता है टाइप्स ऑफ कैरेक्टर्स, यानी कैरेक्टर्स कितने प्रकार के होते हैं। तो आपको याद रखना है कैरेक्टर्स होते हैं टोटल कितने प्रकार के, दो प्रकार के। एक होते हैं आपके फ्लैट कैरेक्टर्स, कौन से, फ्लैट कैरेक्टर्स, और दूसरे होते हैं आपके राउंड कैरेक्टर्स। चलिए इन दोनों के बीच में डिफ्रेंसिएशन आपको यहाँ पर करना है, उम्मीद है आपको दिख रहा होगा कैसे डिफरेंस करेंगे। Flat characters are usually built around a single idea और क्वालिटी, यानी फ्लैट कैरेक्टर्स वो होते हैं जिस कैरेक्टर में केवल एक क्वालिटी हो, है ना। देखिए कई बार पिक्चर्स में हम ऐसे कैरेक्टर देखते हैं जैसे जॉनी लीवर को अगर किसी पिक्चर में डाला जाता तो उनका केवल एक ही कैरेक्टर होता, वो ना कभी विलन बनते ना कभी हीरो बनते, वो कॉमेडियन रहते हैं। तो उनका कैरेक्टर कैसा होता है उस मूवी में, फ्लैट कैरेक्टर आपको देखने के लिए मिलता है। They are often presented rather curiously in a single phrase sentence, है ना। कहने का मतलब ये कि वो अपने आप को एक सिंपल फ्रेज सेंटेंस में एक्सप्रेस करने की कोशिश करते हैं कहानी में। इसके अलावा वो ज़्यादा आप कह सकते हैं फ्रेजेस का यूज़ यहाँ पर नहीं करते। They derive from a sense of collective identity from the type of group, है ना। So words deeds attitude dismissed as quirks class. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि आप ये समझ लीजिए फ्लैट करेक्टर की जो भूमिका होती है वो लिमिटेड होती है। फ्लैट करेक्टर जो होता है वो कहीं ना कहीं किसी एक मेन पर्पस के लिए कहानी के अंदर रखा जाता है, वो हमेशा एक सिंगल आइडिया को फोकस करता है, उसकी केवल एक ही क्वालिटी होती है। और याद रखिए flat characters are two dimensional. कितने होते हैं ये? टू डायमेंशनल होते हैं, है ना। टू डायमेंशनल का मतलब यह है कि ये केवल क्या होते हैं, अपने तक सीमित होते हैं, इनकी कोई लेंथ या हाइट करेक्टर की नहीं होती। दूसरी तरफ आते हैं आपके राउंड करेक्टर्स। राउंड करेक्टर्स क्या होते हैं? जिनके अंदर बहुत सारी क्वालिटीज होती हैं। जैसे आपने देखा होगा, आपने सुना होगा नाम किसका, अमरीश पुरी साहब का, है ना, जो बॉलीवुड में रहे हैं। उन्होंने विलन का करेक्टर हो, चाहे आपका क्या हो हीरो का करेक्टर हो, चाहे लड़की के पिता का करेक्टर हो, लड़के के बाप का करेक्टर हो, कोई भी करेक्टर हो, उनका करेक्टर राउंड करेक्टर होता था। वो किसी भी करेक्टर में अपने आप को क्या कर लेते थे, ढाल लेते थे। ये बात आपको याद रखनी है, क्लियर। तो ये हो गया आपका राउंड करेक्टर। इसके अलावा they are sketched in detail, और उस करेक्टर के बारे में ही पूरी कहानी घूमती है, इसलिए उस कहानी के अंदर उस करेक्टर की भूमिका को बहुत अच्छे से लिखा जाता है, स्क्रिप्ट किया जाता है। ये बात आपको याद रखनी है। समझ में आया दोस्तों? तो दो प्रकार के कैरेक्टर्स मैं आपको बता रहा हूँ, एक स्ट्रेट फॉरवर्ड और एक थ्री डायमेंशनल। तो मैंने आपको बताया राउंड कैरेक्टर कैसा होता है, थ्री डायमेंशनल होता है, यानी कि इसकी भूमिका थोड़ी ज़्यादा होती है। याद रखिए they don't derive from any group, वो किसी ग्रुप से नहीं होते, वो अलग ही अपनी पर्सनैलिटी को रखते हैं, उनका एटीट्यूड बिल्कुल अलग होता है कहानी में, वो अलग ही दिख जाते हैं कि ये जरूर हीरो होगा या फिर ये विलन होगा। क्लियर दोस्तों, इतनी बात आपको अगर समझ में आ गई हो तो हम आगे बढ़ेंगे और चीज़ों को समझेंगे। टू टाइप्स ऑफ कैरेक्टर्स मैंने आपको बता दिया। अब देखिए, जब भी कोई कहानी शुरू होती है, जब भी कोई पिक्चर शुरू होती है, तो धीरे धीरे क्या होता है, जब पिक्चर को आगे बढ़ाया जाता है तो हमारे दिमाग में एक चीज़ बनाई जाती है कि ये हीरो होगा, ये ज़रूर विलन होगा और ये क्या होगी, हीरोइन होगी। इस पूरे प्रोसेस को, जिसमें कुछ एक्शन हमें दिखाए जाते हैं केवल ये प्रूव करने के लिए कि कौन सा कैरेक्टर हमारी फिल्म में क्या होने वाला है, किसकी भूमिका क्या होने वाली है, उस प्रक्रिया को, उस प्रोसेस को हम कहते हैं करेक्टराइजेशन, चारित्रीकरण। यानी जब भी हम कोई नॉवल पढ़ते हैं हमें एकदम सब कुछ नहीं बता दिया जाता कि पिता का नाम ये, माता का नाम ये। धीरे धीरे हमारे दिमाग में डाला जाता है क्योंकि लड़के के पिता का नाम ये था, लड़की के पिता का नाम ये था। तो इस तरीके से जो हमारे दिमाग में कैरेक्टर्स को बनाया जाता है दैट इज़ करेक्टराइजेशन. और इसके मेथड्स आपसे पेपर में पूछ लिए जाते हैं कि करेक्टराइजेशन के कौन-कौन से मेथड्स होते हैं, कैसे कैरेक्टर को हमारे दिमाग में बिल्डअप किया जाता है। क्लियर? तो एक नोवेलिस्ट का काम होता है कैरेक्टर को बिल्ड करने का काम किसका होता है, नोवेलिस्ट का, जो अपनी नोवेल में क्या करता है, किसी भी कैरेक्टर को डालता है। और वो कैरेक्टर को किस तरीके से डालता है, इसके दो मेथड हैं, एक तो है नरेटिव मेथड, एक है ड्रामेटिक मेथड। यानी कि जब मूवीज़ वगैरह में आपने मूवीज़, फिल्म्स, वेब सीरीज़ देखी होंगी, मूवी देखी होंगी, सीरियल्स आपने देखे होंगे, या फिर आपने क्या देखा होगा दोस्तों, वेब सीरीज देखी होगी, इनमें आपने एक बात जरूर नोटिस करी होगी कि यहाँ पे ड्रामेटिक मेथड होता है, यानी ड्रामा के थ्रू हमें ये बात प्रूफ की जाती है कि कैरेक्टर की क्या-क्या खास बात है। जैसे ड्रामेटिक मेथड द क्वालिटी और ट्रेट, यानी जो खास बात है किसकी, कैरेक्टर की, वो हमें दिखाई जाती है। वो क्या की जाती है, हमें दिखाई जाती है। किस किस के थ्रू, एक्शंस के थ्रू, शब्दों के थ्रू, सीरीज के थ्रू, है ना। और साथ के साथ हमें अगर मान लीजिए नोवेल पढ़ रहे हैं तो रीडर्स को भी क्या की जाती है, दिखाई जाती है, इमेजिन कराई जाती है कि इस तरीके का रहा होगा हमारा हीरो। ड्रामेटिक नरेटिव में क्या होता है, नरेटिव मेथड में क्या होता है, जो क्वालिटी होती है किसकी, कैरेक्टर्स की, वो दिखाई नहीं जाती, बल्कि उसको अच्छे से डिस्क्राइब किया जाता है, नरेट किया जाता है, या फिर उसे आपके सामने एक तरीके से शब्दों में व्याख्या की जाती है उसकी। दैट इज आप कह सकते हैं कि कौन सा तरीका, नरेशन तरीका। यानी कि आप आम भाषा में ये कह सकते हैं, इस बात को ध्यान से समझिए कि जब हम नरेटिव तरीके से क्या करते हैं, करेक्टराइजेशन करते हैं या फिर करेक्टर को रीडर के दिमाग में डालते हैं, तो हमेशा उसके डिस्क्रिप्शन हम उसे देते हैं। लेकिन जब हम ड्रामेटिक इस काम को करते हैं तो हम उसको करेक्टर की जितनी भी खास बात है, हम रीडर को या फिर देखने वाले को, मूवी को क्या करना है, शब्दों के थ्रू, एक्शंस के थ्रू नहीं, बल्कि एक ड्रामेटिक फॉर्म में सिचुएशन क्रिएट करके हम करेक्टर का करेक्टराइजेशन करते हैं। इतनी बात आपको हो गई होगी क्लियर। तो आज जो मैंने आपको चार क्वेश्चन कराए, प्लॉट क्या होता है, टाइप्स ऑफ प्लॉट, ये क्वेश्चन 100% एग्जाम में आएगा। दूसरा, दो प्रकार के कैरेक्टर, फ्लैट कैरेक्टर और राउंड कैरेक्टर, ये आपके एग्जाम में 100% आने वाला प्रश्न। और लास्ट जो मैंने आपको प्रश्न कराया, मेथड्स ऑफ करेक्टराइजेशन, ड्रामा के थ्रू कैसे करेक्टराइजेशन किया जाता है और नरेशन के थ्रू। तो आज के लिए दोस्तों केवल इतना ही। थैंक यू, धन्यवाद, नमस्कार। चैनल से जुड़े रहें।